एक्स्टेमल कलर्स आज हम कलर के बारे में स्टेडी करेंग तो देखिए हम कलर के बारे में हम तीन टाइप से कलर पर स्प्रे कर सकते हैं पहला नेम उसके बाद आजीबी उसके बाद एक्साइड एक्साइडेसिमल यह तीन टाइप से हम कलर डाल सकते हैं इसके बाद एक्साइडेसिमल आर जीबी और नेम तो देखिए यहाँ पर हमने नेम से कलर डाला पर एक्समपल टैक दे दिया उसको स्टाइल दे दिया और स्टाइल में बैक्गाउंड कलर हमने रेड किया यह फर्स्ट टाइप नेम से हुआ यह देखिए यह आउट्पुट में कलर आ रहा है रेड ठीक है अब यह हम से इसको RGB से रहेंगे उसे बाद एक्साडेसिमल से RGB से अभी इस परगप को RGB से कलर देंगे यह RGB का कलर कोड रेड के लिए तो इसको देखिए यह सेम आउट्पुट आ रहा है उसमें दोनों में कोई भी फरक नहीं है सिप उसका यह लगे लिखने का तरीका लगे बाकी सेम है और हम थड़ देंगे इस एक्साडेसिमल में भी हम उसको कलर का कोड दे के लिखना तो इसमें देखिए बैगाउंड कलर पहले में जस्ट रेड लिखना है दूसरे में RGB लिखना है ब्रैकेट में फिर कलर का नंबर लिखने है और तीस्ता एक्साड अभी यह कोड आपको क्वेशन होगी कि यह कोड का यह से मिलेंगे तो आप गुगल पर जास्ट आज़िबी कलर कोड डालेंगे तो आपको यह पूरा मिल जाएगा दिखिए यह पूरा कलर चाटी जैसे की रेड के लिए यह और यह जबी नेम लिखना है तो ऐसे लिखिए एक से डिस्मल लिखना है ता से लिखिए डिस्मल में से लिखिए पूरे कलर कोड है यह से आपको मिल जाएगे